हेलो, सलाम, नमस्ते, सत श्री अकाल दोस्तों। आज आपका अपना भाई Farhan khan एक बार फिर से हाजिर आप लोगों के सामने एक नई वीडियो के साथ। दोस्तों, जैसा कि आप लोगों ने थंबनेल पर देख ही लिया होगा कि सबसे पहले हम बात करने जा रहे थे कि अगर जो बच्चा यूपी से बिलोंग करता है और किसी अदर स्टेट में पढ़ाई कर रहा है तो उसे इस स्कॉलरशिप में अप्लाई करना चाहिए या नहीं, और अगर कोई बच्चा किसी अदर स्टेट मतलब यूपी से कहीं दूसरी जगह से बिलोंग करता है और यूपी के अंदर पढ़ता है तो वो इस स्कॉलरशिप में अप्लाई कर सकता है क्या नहीं, और इसमें एलिजिबिलिटी क्या है, लास्ट डेट क्या है, डॉक्यूमेंट्स क्या है, और ये फ्रेश और रिन्यूअल क्या है। और दोस्तों एक, एक प्रॉब्लम और आती है आप लोगों के सामने कि कुछ बच्चों को ये नहीं पता होता कि पोस्ट मैट्रिक, प्री मैट्रिक और दस मोहत्तर ये क्या है। तो सब कुछ मैं इस वीडियो के जरिए बताने वाला हूँ, तो प्लीज़ वीडियो को स्किप मत कीजिएगा। अगर आप वीडियो स्किप कर देंगे तो आपका कोई पॉइंट छूट सकता है। तो लो फिर मैं वीडियो को स्टार्ट करता हूँ। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले दोस्तों बता दूँ, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब कर दीजिएगा, जिससे कि मैं कोई भी स्कॉलरशिप से रिलेटेड कोई वीडियो बनाऊं उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे। तो चलिए दोस्तों मैं वीडियो को स्टार्ट करता हूं। तो देखिएगा, सबसे पहले हम देख लेते हैं यहाँ पे social welfare department S W D Uttar Pradesh are invited to online application form for the UP scholarship. देखिएगा जो UP Scholarship के जो मतलब लीड कर रहा है मतलब इस टाइम वो कर रहा है एस डब्ल्यू डी, ठीक है। तो इसमें कौन कौन से कोर्स आपके मतलब इसमें एलिजिबल हैं, कौन कौन से कोर्स, देखिए eleventh, twelfth, UG, UG के अंदर सारे कोर्स आ जाएंगे, B A, B com, B tech, B S C वगैरह, ठीक है। तो यहाँ से आप देख सकते हैं बी टेक वगैरह, बी एल एल बी, ठीक है, other various various U G courses, ठीक है। पी जी में आपका आ जाएगा M A, M com, M S C, M Ed और एल एल एम, ठीक है, और diploma and diploma and certificate, ठीक है। और देख लीजिएगा, देख लीजिएगा दोस्तों ये है, ठीक है। और आगे हम देखते हैं इसकी, देखिएगा एप्लीकेशन बिगिन जो हुए थे वो बीस सत्रह दो हज़ार इक्कीस को एप्लीकेशन बिगिन हुए थे। लास्ट डेट आपकी है दस जनवरी, ठीक है, दो हज़ार बाईस। और देखिएगा ये जो hard copy submit to the college last date है चौबीस जनवरी, चौबीस जनवरी तक आपने कॉलेज के अंदर इसमें मतलब हार्ड कॉपी सबमिट कर दीजिएगा। देखिएगा इसमें सबसे पहले इसमें बात कर लेंगे हम Uttar Pradesh enrolled with school, college, institution और यूनिवर्सिटी, ठीक है। ए, सबसे पहले देख लेते हैं हम पोस्ट मैट्रिक्स, ठीक है। पोस्ट मैट्रिक्स ये क्या है, post matric pass class tenth, जो क्लास टेंथ पास कर चुके हैं, ठीक है, तो वो इलेवेंथ वाले अगर स्कॉलरशिप भर रहे हैं, ठीक है, तो उन्हें पोस्ट मैट्रिक भरना है, ठीक है। और अगर आप क्लास ट्वेल्थ में हैं, इलेवेंथ पास कर चुके हैं, तो आपका पोस्ट मैट्रिक रहेगा, ठीक है। और अगर आप अंडर ग्रेजुएट हैं, पोस्ट ग्रेजुएट हैं, सर्टिफिकेट कोर्स में हैं किसी या डिप्लोमा कोर्स में, तो आपका दस मोहत्तर, ठीक है, दस मोहत्तर स्कॉलरशिप भरना पड़ेगा, ठीक है। आगे देखते हैं, Documents required fresh candidate, last qualifying exam mark sheet. देखिएगा जो बच्चा फ्रेश है, ठीक है, आगे मैं बताऊंगा फ्रेश रिन्यूएबल क्या है, पहले मैं बता दूं जो बच्चा फ्रेश है उससे कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स चाहिए वो मैं बता दूं। देखिएगा लास्ट क्वालिफाइंग मार्कशीट चाहिए होगी, जो अभी आपने जो पास किया है उसकी मार्कशीट चाहिए होगी, कास्ट सर्टिफिकेट चाहिए होगा, ठीक है, इनकम सर्टिफिकेट चाहिए होगा, बैंक की पासबुक चाहिए होगी और फीस रिसिप्ट नंबर चाहिए होगा, ठीक है, और एनुअल नॉन रिफंडेबल अमाउंट चाहिए होगा। पता करना मतलब पता करना है उस पता कर मतलब उसमें लगना होता है कि कितना आपका एनुअल नॉन रिफंडेबल अमाउंट जमा हुआ है इस कॉलेज में। एनरोलमेंट नंबर चाहिए होता है, आधार कार्ड चाहिए होता है, ठीक है, और latest passport size scan photo, ठीक है। देखिएगा दोस्तों, और जो रिन, नो, जो रिन्यूअल हैं, जो रिन्यूअल स्टूडेंट हैं दोस्तों, जो रिन्यूअल स्टूडेंट है, रिन्यूअल स्टूडेंट उनको देखिएगा, kindly use last year registration number to log in renewal section and enter the fresh detail. देखिए दोस्तों, जिस स्टूडेंट ने लास्ट ईयर स्कॉलरशिप का फ़ायदा लिया था या लास्ट ईयर स्कॉलरशिप अप्लाई की थी तो उन, उनको बोलते हैं रिन्यूअल, ठीक है। उनको क्या करना होगा, लास्ट ईयर वाला मतलब रजिस्ट्रेशन नंबर डालना होगा, ठीक है, और लॉगिन करके अपनी फ्रेश डिटेल उसमें फिल करनी होगी, ठीक है। देखा इसमें देख लीजिएगा फ्रेश कैंडिडेट क्या होते हैं। Whoever is a new candidate who has taken admission this year should be in class 12th, 11th, 12th, high school, intermediate वगैरह वगैरह। यानी कि फ्रेश स्टूडेंट वो स्टूडेंट हैं जिन्होंने 2021 में एडमिशन लिया था और 2021 में ही अप्लाई कर रहे हैं फॉर्म के लिए, तो वो फ्रेश स्टूडेंट हैं, ठीक है। तो इसमें देख लीजिएगा ये लिखा हुआ है। और रिन्यूअल स्टूडेंट वो हैं जिन्होंने 2021 से पहले भी स्कॉलरशिप ली थी उसी कोर्स में, सेम कोर्स में, ठीक है, तो वो लोग क्या कहलाएंगे, रिन्यूअल स्टूडेंट, मतलब रिन्यूअल कैंडिडेट, ठीक है, रिन्यूएबल रिन्यूअल कैंडिडेट, ठीक है दोस्तों। आगे देख लेते हैं, और इसमें देखिएगा जो रिन्यूअल कैंडिडेट्स हैं, ठीक है, उनका देख लीजिएगा, एंड इसके बारे में बता देता हूँ। Renewal candidate, candidate who are already enrolled in in any school college had apply for scholarship last year will renew their application. All document before apply online. If you are not know of the not refundable amount, please check your fees receipt और contact the college. And देखिएगा जो रिन्यूअल स्टूडेंट हैं, ठीक है, अगर उनके पास अगर फीस का मतलब वो नहीं है, फीस स्लिप, तो वो क्या करेंगे, उसके लिए एक रा, राहत के लिए वो मिलता है। जैसे कि आप स्कूल जाइएगा, अपने स्कूल से कांटेक्ट कीजिएगा, उनसे कहिएगा सर फीस ब्रेकअप सर्टिफिकेट बना दीजिएगा, ठीक है, तो वहाँ से फीस ब्रेकअप सर्टिफिकेट आप बनवा के अपलोड कर सकते हैं, ठीक है। अगर आपको आपकी फीस जमा नहीं हो, हुई होगी नेक्स्ट सेमेस्टर की, तो आप फीस ब्रेकअप सर्टिफिकेट से भी काम चला सकते हैं, ठीक है। And submit your form to the concerned school college within 3 days of the completion of the application. For more response must read the full instruction. देखिए जैसे भी, जैसे ही आप अपना फॉर्म अप्लाई करें ना, उसके 3 दिन के अंदर अंदर आप अपने डिपार्टमेंट में मतलब हार्ड कॉपी पहुंचा दो, जिससे कि अगर कोई आपकी उसमें मिस्टेक है वो उसका करेक्शन हो चुके, हो, हो सके, ठीक है।
और देखिएगा Aadhaar card is compulsory for scholarship application, Aadhaar card आपका बहुत कंपलसरी है, ठीक है। और दूसरी बात, जो मेन बात थी वो मैं बताना भूल गया। देखिएगा जो स्टूडेंट्स उत्तर प्रदेश से बिलोंग करते हैं वही इस स्कॉलरशिप को भरेंगे, यानी कि जिसकी बर्थ प्लेस और जो नेटिव है उत्तर प्रदेश का वही भर सकता है, ठीक है, चाहे वो कहीं भी पढ़ रहा हो, ठीक है। और कोई बाहर का स्टूडेंट है, यूपी के बाहर का स्टूडेंट है, वो नहीं भर सकता है, चाहे भले वो यूपी के अंदर पढ़ रहा हो तब भी नहीं भर सकता है, ठीक है। तो ये रहा आपका UP Scholarship के बारे में। और आप, हाँ, एक प्रॉब्लम और है आपके लोगों की कि इनकम कितनी होना चाहिए। तो दोस्तों देखिएगा इनकम का ऐसा कोई क्राइटेरिया नहीं दिया है इस, इसके अंदर ऑफिशियल वेबसाइट पे, ठीक है, तो इसलिए मैंने इनकम का भी कोई जिक्र नहीं किया है। और कितनी फीस वो आती है स्कॉलरशिप, तो दोस्तों देखिएगा माना कि आपकी
दस हज़ार फीस है, ठीक है, तो आपकी स्कॉलरशिप चौदह हज़ार तक आ जाएगी, ठीक है, मतलब जितनी आपकी फ़ीस होती है उससे दो तीन हज़ार बढ़ के ही आता है, ठीक है। तो ये रहा आपका स्कॉलरशिप के बारे में, UP Scholarship के बारे में ए टू जेड। फिर भी अगर आपको कोई भी डाउट है तो उसके लिए मैं डिस्क्रिप्शन में अपना इंस्टा आईडी वगैरह दे दूंगा, आप वहां से मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। चलो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।